सब्सक्राइब नमस्कार आप सब्सक्राइब एरा इंग्डी शुन्या खायर प्यानल सुन्ये सौड़त है मेरा नाम साइता मैं आपकी हिंदी पीछा दूँ तो आज हम कक्षा शुरू तर्मिसे कर ले जो हमने पिछली कक्षा में किया था उससे एक बार दौर आएंगे तो देखो हमने पिछली कक्षा में हिंदी वर्णमाला के बार में जिका था ना वर्णमाला किसे कहते हैं वर्णों की समुख को वर्णमाला किरते हैं तो वर्णमाला में हमने स्वराक्षर देखे थे वेंजे नक्षर देखे थे और संभी तक्षर को भी देखे थे तो स्वरा स्वाराक्षर किसे कहते हैं, पेजनाक्षर किसे कहते हैं, और सम्धिताक्षर किसे कहते हैं, यह देखते जाएगी, तो देखों यहां पर स्वाराक्षर, यहां स्वार बेपो चकते हैं, स्वाराक्षर आ से लेकर अहां तक है, कां से लेकर, आ से लेकर अहां तक है, इस स्वा तो स्वाराख्षर किसे यहते हैं स्वतक्त रूम से बोले जाने वाले वर्ण को स्वर करते हैं यहां पे स्वाराख्षर बोलने के लिए किसी की अन्वणी की सहायता नहीं होती स्वाराख्षर जो होते हैं वो स्वतक्त रूम से बोले जाने वाले वर्ण होते हैं मैं शिर्भ问 करने फेसขYes दियां को है है 2 ख którzy खरख एक हार तक खर्खेट है कुस्ति हम सकेहिए 33 को लिएऔर लुढे look is introduced ऎ가요 तो इंवडंगिस तो आसे थे सअंवह से औक ना आने को किता है क्रा से लेकर हार तक्रूप वेंजन अख्षर है तो क्रा से लेकर हार तक्रूप वेंजन अख्षर कितने है तेन्टीस है तेन्टीस को इंग्लिश में 33 होते है तो देखो वेंजन अख्षर किसे कहते है स्वर्ट की सहार्था से बोले चाने वाले वर्णों को वेंजन कहते हैं आपको पता है मैंने पिछनी कक्षान आपको बोला था कि वेंजन के स्वर्ट को बोलने के लिए किसनी अन्मित्विनी की सहार्था नहीं होती पर जब बेंजन होते हो तो आपको स्वार्थी साहता होना पड़ता है इसलिए को हम बेंजन नाक्षा कहते हैं तो नेश्टिहां के जो है सम्भित तक्षा या सम्भित बेंजन श्या, र, न, और श्रा है यहां जो इतने हैं सम्भित तक्षा रो चाह है देखो आप आप छोटी तक्षा में हो तो आप सिर्फ तर तीन पर धान देओ शा, प्र, न, इन तीन पर धान देओ तो यह श्रा है आगे जाते जाते आपको इसका पर्चे भी होते जाएगा तो आप साम्यप तो वेंजन या साम्यप तक्षा किसे कहते हैं दो अलग अलग वेंजनों के मिलन से जो अक्षर बनता है उसे साम्यप तो वेंजन करते हैं देखो दान जी सुनों दो अलग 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 दो वेंजन तो अलग अलग वेंजन तो डिफरेंट हो एक जैसे नहीं सेम नहीं अलग अलग डिफरेंट हो दो अलग-अलग वेंजनों के मिलने से एक जो अक्षर बनता है उसे हम साम्युक्त वेंजन या साम्युक्त अक्षर करते हैं तो आपको पता चला ना वर्णा माला में स्वराक्षर, वेंजन अक्षर और साम्युक्त अक्षर यहा憤। अख्षक है है तो यहाँ पे आज हम 12 परिकने का सिखेंके पर्थे आको 12 परिष्टि जो है इसे बोरने के लिए हमे चाहिटा परती है यहां पे लिखर आधात का अधिने का हथा होता है यहाँ पता है Jad superior 12 के हो तो सोचते हो काईशा इतना बोलकर तो देहां डाफया आधा थेмовड़े का आपको पता है यहाँ पर का के चीन्हो को दाता है चीन्हो देख़ए यहाँ पर यहाँ पर आठा बेजन आकशा है वेज़नाक्सव को बोलने के लिए स्वल की सहार्ता होती है तो हम आपके कॉन साक्ष़ है का है उसी तरहा आधं का अधिक आ इसकोर्त का आधांका अधित इ, इसी पोल्टु की आधांका अधित इ, इसी पोल्टु की आधांका अधित उ, इसी पोल्टु कु आधांका अधित उ, इसी पोल्टु कु तो यहां तो मैंने बारा कड़ी सिर्कांपे आधाय निखा है और आप इच्छु इस्तु, पू के बाद आधाय बारख़डी हो, आपको लिखना चाहिए, इतना पर हमें, आधा का, अधिक कू, रू, is equal to, कू, आप सबको बारख़डी आते हैं, नाम देखो, क, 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 की, कू, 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 कू के बाद क्या आता ह है, के आता है, के के बाद के नहीं आता, हिंदी में के, कई, को, कू, कम, कहा, बस इतना तो यहां पर आपको धर पे हैं, जो आगे की बाराख़डी है, वो आपको लिखनी चाहिए तो यह हम पेज आज की कक्षा यहीं तक है आज हमने क्या देखा वर्णा माला में स्वराक्षर, मेंजननाक्षर, सम्युपताक्षर और बाराह कड़े को कैसे लिखते हैं तो इसके बारे में हम अगले क्षा में फिससे एक बारों देखती जाएगी आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद